टीकमगड के जिला मुख्याले पर राजपुत कर्णी सेना द्वारा एक बैठक की गई जिसमें फिल्म पद्मावत के सिनिमा घरों में प्रदर्शित होने पर विरोध करने की रूप रेखा बनाई गई आयुजित बैठक में मौझूद राजपुत कर्णी सेना के पदादिकारियों ने चर्चा के दोरान बताया कि राजपुत कर्णी सेना 25 जनवरी को प्रदर्शित होने वाली फिल्म पद्मावत का पुर्जोर विरोध करती है बैठक में चर्चा की गई कि उक्त फिल्म में रानी पद्मावती के किरदार को गलत तरीके से पेश किया जा रहा है और ये भी कहा गया कि 25 जनवरी को कर्णी सेना ठीकमगड बंद का अहवान करेगी साथ ही फिल्म के परदर्शन पर रोक लगाने की मांग भी करेगी टीकमगड से कैलाश महुन जडिया के साथ परशान सिंग की रिपोर्ट आप देख रहे थे न्यूजवियोसेसिक्षी.ड़कॉम खबरें अलग अंदाज में